साथियों SSC GD की परीक्षा की अगर बात करें तो आज की शिफ्ट में साथियों जिस टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा रहे हैं, ठीक उसी टाइप के साथियों यहाँ पर आपके लिए मैं क्वेश्चंस लेकर आया हूँ। सबसे पहले साथियों 20 क्वेश्चंस आप देखेंगे हिंदी के, उसके बाद 20 क्वेश्चंस देखेंगे साथियों सामान्य ज्ञान के, और जैसे एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं ठीक उसी प्रकार पर, यानी कि आज की शिफ्ट के ऊपर आधारित ये क्लास आपकी होगी। और ये पूरा एक मॉक टेस्ट देखेंगे, पहले हिंदी के क्वेश्चन, फिर सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन, उसके बाद Reasoning के और उसके बाद मैथ के। तो साथियों आपकी शिफ्ट में साथियों अगर आपका पेपर नहीं हुआ है अभी और आने वाले समय में आपका पेपर है तो इन क्वेश्चंस को देखकर जाइएगा। मेरा मानना है साथियों एग्जाम आपका बहुत आराम से क्रैक हो जाना चाहिए। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि जिसकी भुजाएँ घुटनों तक लंबी हो उसके लिए एक शब्द अगर आपसे पूछा जाए तो आपको बताना है साथियों अजानुबाहु, और ये एग्जाम में आपके क्वेश्चन ट्रेंड करेगा। उसके बाद देखिए किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है बताइए। देखिए यहाँ पर अगर बात करें साथियों, अगर बात करें ग्रह ऐसा ही लिखा जाता है, कृष्ण भी ऐसा ही लिखा जाता है और कृपा भी ऐसे लिखा जाता है, लेकिन घृणा की अगर बात करते हैं तो कुछ इस तरीके से लिखा जाता है। तो कौन सी साथियों वर्तनी यहाँ पर अशुद्ध होगी जो ऑप्शन नंबर ए में लिखी हुई। उसके बाद देखिए साथियों कि जिसकी जड़ ना हो, यानी कि जिसकी जड़ नहीं हो उसको हम लोग क्या कहेंगे साथियों, उसको क्या कहा जाएगा, उसको निर्मूल कहा जाएगा। ये बात आपको मालूम होना चाहिए, इस प्रश्न का सही जवाब आपको मालूम होना चाहिए। उसके बाद देखिए दधि का साथियों अगर तद्भव रूप की बात करते हैं तो दधि एक अगर बात करें, देखिए एक तत्सम शब्द है, एक तरीके से बात करें दधि का तद्भव रूप आपसे पूछा गया है तो दही हो जाएगा, यानी कि आंसर अगर आपका भी ऑप्शन नंबर सी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। साथियों SSC GD की अगर बात करें इस बार आपको एक सीट मैं दिलवा कर रहूँगा। जितनी भी साथियों अभी तक मैंने क्लासेस कर दी हैं वो सभी क्लासेस साथियों आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी, और वो सारी क्लासेस अगर आप देख लेते हो और इस क्लास को साथियों आप लोग एक बेहतर अंदाज में फुल कंसंट्रेशन के साथ साथियों अगर आप देख लेते हैं तो एग्जाम को क्रैक करना कोई मुश्किल काम नहीं है, बहुत आसान आपके लिए हो जाएगा। अति उपसर्ग का मतलब क्या होता है आपसे पूछा जा रहा है। देखिए किसी काम की अति कर दी जाए मतलब बहुत ज्यादा वो काम कर दिया जाए तो एक ट्रिक है, एक तरीके से आप लोग ध्यान रख सकते हैं, तो बाहुल्य आप लोग ध्यान रखेंगे, यानी कि अति उपसर्ग का मतलब क्या होता है तो बाहुल्य होता है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि प्रतिकूल का विलोम क्या होगा, तो प्रतिकूल का विलोम क्या होगा साथियों, अनुकूल होगा। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से एक विष्णु का पर्यायवाची नहीं। देखिए विष्णु के पर्यायवाची कौन कौन से होते हैं ये आपको मालूम होना चाहिए। कमलेश की अगर बात करें ये विष्णु का पर्यायवाची है, और कमलाकांत भी विष्णु का पर्यायवाची है, और अगर बात करें कमलापति भी विष्णु का पर्यायवाची है, लेकिन कमलासन साथियों विष्णु का पर्यायवाची नहीं है, तो यही आपका जवाब हो जाता है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित शब्दों में से किस एक का लिंग परिवर्तन हिंदी भाषा में प्रचलित ही नहीं है। देखिए चाचा का हो जाएगा साथियों लिंग बदल जाएगा, चाचा का चाची, बहन का अगर बात करें भाई हो जाएगा, भैंसा का भैंसिया हो जाएगा, लेकिन कोयल की अगर बात करें तो हिंदी पुल्लिंग और स्त्रीलिंग इसका नहीं होता, कोयल है तो कोयल है साथियों, ऐसा नहीं करेंगे कि कोयली है या कोयला है। चलिए उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सही है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो श्री राम चौदह वर्ष के बाद वन से वापस लौटे, ये सही वाक्य होगा, या श्री राम चौदह वर्ष के बाद वनवास से वापस लौटे, या श्री राम चौदह वर्ष बाद वन से वापस लौटे, या श्री राम चौदह वर्ष के बाद वन से लौटे, क्या आपका राइट आंसर होना चाहिए? यानी कि जो शुद्ध वाक्य लग रहा है, बिल्कुल सही वाक्य आपका लग रहा है, वो ऑप्शन नंबर डी वाला लग रहा है। तो जिनका भी आंसर यहाँ पर डी है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए जिसके पेट में मां ने रस्सी बांधी हो उसको क्या कहा जाता है? तो उसको साथियों दामोदर कहा जाता है। ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जिसके पेट में मां ने रस्सी बांधी हो उसे कहते हैं दामोदर। उसके बाद देखिए पैतृक शब्द में साथियों अगर प्रत्यय आपसे पूछा जाए तो आप क्या बताओगे? अब बहुत सारी की अगर यहां पर बात करें, पैतृक की शब्द की अगर बात करें, इसमें प्रत्यय क्या होगा साथियों? आप लोग ध्यान रखेंगे अक नहीं होगा, इसमें प्रत्यय इक होगा। तो आंसर की अगर बात करें, आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। उसके बाद देखिए निष्काम शब्द में उपसर्ग क्या होगा बताइए। देखिए निष्काम की उपसर्ग की बात करें ना तो निस जो है ना ये इसका उपसर्ग हो जाएगा और नीचे जो हलंत लगा है वो हलंत भी लगेगा, बिना हलंत वाला साथियों राइट आंसर ना लगा देना वरना वो आपका गलत हो जाएगा। उसके बाद देखिए आम के आम गुठलियों के दाम, ये एक लोकोक्ति है और इस लोकोक्ति का मतलब साथियों क्या होता है? दोहरा लाभ, एकदम फायदा, जो व्यक्ति अपना हित अनहित ना समझे या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो कहा जा सकता है साथियों डबल प्रॉफिट यानी कि दोहरा लाभ ही इसका मतलब होगा आम के आम गुठलियों के दाम का। उसके बाद देखिए शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताइए, इसमें से कौन सा शब्द बिल्कुल सही लिखा हुआ है? तो मेरे हिसाब से साथियों ऑप्शन नंबर डी वाला जो ईर्ष्या शब्द लिखा हुआ है ये बिल्कुल सही है, तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। होश उड़ जाना इस मुहावरे के लिए मतलब क्या होगा साथियों, इसका मतलब क्या होगा आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा, इसलिए बता दीजिए। घर फूक तमाशा देखना नहीं, घिग्गी बंधना नहीं, सिट्टी बिट्टी गुम हो जाना, बिल्कुल साथियों बिल्कुल डर जाना, होश उड़ जाना या सिट्टी बिट्टी गुल हो जाना एक ही बात है। तो आंसर जिनका सी था तो बिल्कुल करेक्ट था। जान के लाले पड़ना ये एक मुहावरा है और इसका मतलब आपसे पूछा जा रहा है। स्वयं को संकट में डालना ये होगा मतलब, गंभीर संकट में होना या संकट टलना, संकट टलना तो नहीं हो सकता, मुसीबत में गुजारा करना ये होगा। तो कह सकते हैं साथियों इसका जो सबसे सटीक जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा, यानी कि गंभीर संकट में होना, ये किसका मतलब है साथियों, जान के लाले पड़ने का मतलब है। अब उसके बाद देखिए कर्तव्य शब्द का उदाहरण आपसे पूछा जा रहा है, मतलब कर्तव्य शब्द का प्रत्यय पूछा है, कर्तव्य में प्रत्यय क्या होगा, तव्य प्रत्यय होगा, लेप प्रत्यय होगा, अनियर प्रत्यय होगा। आपको साथियों बताना इस प्रश्न का सही जवाब आपका क्या होगा। साथियों अभी तक अगर आपने टारगेट सिलेक्शन इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को साथियों सब्सक्राइब करके एक घंटे का निशान होगा उसको क्लिक करके एक बार ऑल पर साथियों क्लिक कर लीजिए, ताकि जैसे SSC का Full MOCK TEST साथियों इस चैनल पर आए तो तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए, उस नोटिफिकेशन पर क्लिक करके आप वो वीडियो साथियों देख सको। तो कुल मिला के साथियों जो भी आपका एनालिसिस हो रहा है, मैथ और Reasoning का भी मैं एनालिसिस करता रहता हूं, ठीक है, तो उस वीडियो को भी साथियों जरूर देखिएगा। आपकी जो आने वाली शिफ्ट है उसमें बहुत आपको फायदा मिलेगा, इतना फायदा मिलेगा कि कम से कम जो प्रथम पहले नंबर पर आपने पोस्ट दी है वो पोस्ट आपको मिल जाए। चलिए कर्तव्य की अगर बात करें, इसमें साथियों प्रत्यय जो है ना वो तब वही, इसलिए सही जवाब आपका ए के साथ जाएगा। पीछे पीछे चलने वाले, इसका मतलब क्या होता है, तो उसको साथियों क्या कहा जाता है, उसको अनुगामी कहते हैं, जो पीछे पीछे चलता हो। तो आंसर यहां पर जिनका भी ऑप्शन नंबर बी तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए किस शब्द में आवा प्रत्यय नहीं है। देखिए दिखावा की अगर बात करें, इसमें भी साथियों आवा प्रत्यय और चढ़ावा में भी आवा प्रत्यय है और भुलावा में भी साथियों आवा प्रत्यय है, लेकिन लावा में आवा प्रत्यय नहीं है, नहीं है तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। इनमें से तुरंग शब्द का पर्यायवाची साथियों क्या होता है? देखिए तुरंग का मतलब होता है घोड़ा और घोड़े का ही पर्यायवाची होता है साथियों बाजी। तो कहा जा सकता है कि तुरंग शब्द का पर्यायवाची क्या होगा, बाजी होगा। आंसर आपका जाएगा ए के साथ। अब उसके बाद देखिए साथियों हिंदी के आपने देख लिए कितने क्वेश्चन साथियों देखे, 20 क्वेश्चन आपने हिंदी के देखे। अब सामान्य ज्ञान के साथियों यहाँ पर 20 क्वेश्चन देख लीजिए, उसके बाद Reasoning के क्वेश्चन और मैथ के क्वेश्चन, वो क्वेश्चन मैं आपको करवाने वाला हूं जो आज की शिफ्ट में साथियों एनालिसिस तरीके से हम लोग देखेंगे उन क्वेश्चंस को। चलिए गौतम बुद्ध को महापरिनिर्वाण साथियों कहां पर प्राप्त हुआ था, यह आपसे पूछा जा रहा है। तो आपसे अगर पूछा जाए महापरिनिर्वाण कहां पर प्राप्त हुआ था, तो कुशीनगर में साथियों इनका महापरिनिर्वाण उनको प्राप्त हुआ था, ये आप लोग ध्यान रखें। गौतम बुद्ध की अगर बात करें तो ये बौद्ध धर्म के साथियों प्रवर्तक थे। अगर बात करें इनका जन्म कहां पर हुआ था, तो इनका जन्म नेपाल में हुआ था और नेपाल में एक स्थल है साथियों लुम्बिनी जिसका नाम है, तो नेपाल के लुम्बिनी में इनका जन्म हुआ था, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। और अगर बात करें इनको ज्ञान की प्राप्ति कहां पर हुई, तो बिहार में गोद बोध गया है, तो बिहार के बोध गया में ही साथियों इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। और अगर बात करें ये महापरिनिर्वाण क्या है, तो मृत्यु को ही कहा जाता है। अगर आपसे पूछे इनकी मृत्यु कहां पर हुई थी, तब भी आपको कुशीनगर बताना है, और पूछा जाए महापरिनिर्वाण इनको प्राप्त कहां पर हुआ था, तब भी आपको साथियों कुशीनगर ही बताना है। अब उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न है कि भारत में सबसे पहली जनगणना कब शुरू की गई थी, बताने की कोशिश कीजिए। देखिए यहां पर कहा गया है कि सबसे पहली बार जनगणना जो है वो कब शुरू की गई थी, तो वो तो साथियों अठारह सौ बहत्तर में शुरू की गई थी। किसके कार्यकाल में शुरू की गई थी, तो लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में शुरू की गई थी। अच्छा यहां पर अगर लिखा होता साथियों सबसे पहले की जगह नियमित लिखा होता, यानी यानी कि पूछा जाता है कि नियमित जनगणना साथियों कब शुरू की गई थी, तो वो साथियों अठारह सौ इक्यासी में शुरू की गई थी। किसके कार्यकाल में शुरू की गई थी, तो लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में शुरू की गई थी, यह भी आपको मालूम होना चाहिए।
दो सवाल और आपसे पूछे जाते हैं एग्जाम में। आपसे पूछा जाता है कि 2011 की जो जनगणना थी ये भारत की कौन से नंबर की जनगणना थी, तो ये पंद्रहवें नंबर की जनगणना थी। लेकिन अगर आपसे पूछा जाता है कि ये स्वतंत्र भारत की कौन से नंबर की जनगणना थी, तो ये स्वतंत्र भारत की साथियों सातवें नंबर की जनगणना थी। तो चार पॉइंट जो मैंने आपको बताए साथियों उनको आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि 1904 में किसने क्रांतिकारियों के गोपनीय समिति के रूप में अभिनव भारत का आयोजन किया था? तो यहाँ पर अगर बात करें, पूछा जाता साथियों अभिनव भारत की स्थापना किसने की, तब भी आप क्या बताते, वीडी सावरकर ही बताते। और कहा गया है कि अभिनव भारत का आयोजन किसने किया साथियों, तब भी आपको विनायक दामोदर सावरकर यानी कि वीडी सावरकर ही बताना है। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है, किस स्वतंत्रता सेनानी ने महात्मा गांधी जी को पहली बार राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था? ये आपको बताना है साथियों, क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब बताइए। चलिए, तो सुभाष चंद्र बोस साथियों इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। अगर बात करें महात्मा गांधी जी को महात्मा सबसे पहले किसने कहा, तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने कहा। और पूछा जाता साथियों, जो पूछा गया इस प्रश्न में कि महात्मा गांधी को पहली बार राष्ट्रपिता किसने कहा, तो सुभाष चंद्र बोस ने कहा। यह बात आपको साथियों मालूम होना चाहिए। अब उसके बाद देखिए कि अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने से संबंधित प्रावधान भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किसके एक भाग के रूप में उल्लिखित हैं? तो किसके भाग में साथियों रूप के रूप में उल्लिखित हैं, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत के रूप में उल्लिखित हैं। तो आंसर आपका अगर है साथियों ऑप्शन नंबर बी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा भारतीय संविधान में किसके शीर्षक से एक परिच्छेद नौ जोड़ा गया जो अनुच्छेद 243 से 243 से 243 ओ के प्रावधानों को कवर करता है। तो किसकी बात चल रही है साथियों, आप लोग ध्यान रखेंगे पंचायत की बात चले, यानी कि यहाँ पर खाली जगह में साथियों पंचायत शब्द आएगा तो ये वाक्य आपका पूरा होगा। उसके बाद देखिए इनमें से कौन से राज्य, कौन सा राज्य पालघाट दर्रे से आपस में जुड़े हुए हैं? तो कौन कौन से राज्य साथियों पालघाट दर्रे से आपस में जुड़े हुए हैं? तो केरल और तमिलनाडु, ये आप लोग ध्यान रखेंगे या पालघाट दर्रे से जुड़े हुए हैं। आंसर आपका जाएगा बी के साथ। उसके बाद देखिए काराकोरम पर्वत श्रृंखला में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है बताइए। तो काराकोरम पर्वत श्रृंखला में सबसे ऊंची चोटी साथियों कौन सी है? माउंट केटू है, ये आपको मालूम होना चाहिए। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। और जिनका भी आंसर यहाँ पर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। इसकी ऊंचाई की बात करें तो छियासी सौ ग्यारह मीटर इसकी ऊंचाई है, ठीक है ना। चलिए अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन है कि सागौन के जंगल भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में, सागौन के जंगल साथियों किस राज्य में है, कुल मिला के ये आपको बताना है। तो कहां पर हैं? ये तो मध्य प्रदेश में है, इसलिए सही जवाब आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। निम्नलिखित में से कौन भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है, बताने की कोशिश करेंगे, बताइए। देखिए अगर बात करें यहाँ पर हम लोग हेमिस राष्ट्रीय उद्यान की, हेमिस नेशनल पार्क की जब हम बात करते हैं साथियों तो ये भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। और पूछा जाए ये कहाँ पर है तो ये लद्दाख में है। कहाँ पर है साथियों? लद्दाख में है। और अगर आपसे पूछा जाए सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है तो पश्चिम बंगाल में।
जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहां पर है? तो उत्तराखंड में। और गिर राष्ट्रीय उद्यान कहां पर है? तो ये गुजरात में है। उसके बाद देखिए, भारतीय अर्थव्यवस्था का मेरुदंड किस क्षेत्र को कहा जाता है? तो किस क्षेत्र को कहा जाता है साथियों? कृषि को ही, कृषि क्षेत्र को ही भारतीय अर्थव्यवस्था का मेरुदंड कहा जाता है। तो जिनका भी आंसर यहां पर डी तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए कि इनमें से किस प्रकार की अर्थव्यवस्था में संसाधनों पर निजी अधिकार होते हैं और आर्थिक गतिविधियों का मुख्य उद्देश्य लाभ अर्जित करना होता है। तो किसकी बात चल रही है साथियों? आप लोग ध्यान रखेंगे, पूंजीवादी की यहां पर बात चल रही है। इनमें से किस प्रकार की अर्थव्यवस्था में, तो जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था होती है ना, इसमें संसाधनों पर निजी अधिकार होता है और आर्थिक गतिविधियों का मुख्य उद्देश्य जो होता है वो लाभ कमाना होता है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए अब उसके बाद देखिए साथियों, अभी जो मैथ और रीजनिंग के जो कॉन्सेप्ट मैं आपको बताने वाला हूं वो बहुत शानदार साथियों आपके लिए कॉन्सेप्ट मैं आज के इस क्लास में लेकर आया हूं। तैंतीसवें नंबर का साथियों क्वेश्चन देखिए, प्रतिध्वनि सुनने के लिए स्रोत तथा परावर्तन सतह के बीच कितनी न्यूनतम दूरी होनी चाहिए? तो कितनी होनी चाहिए साथियों? सत्रह मीटर की होनी चाहिए। राइट आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। ट्रांसफार्मर की खोज साथियों किसने की थी, अब आपसे यहां पर पूछा जा रहा है। तो माइकल फैराडे का नाम आपने बहुत सुन रखा होगा साथियों, बहुत बारी किताबों में इनका जिक्र किया गया है। तो माइकल फैराडे के द्वारा ही साथियों ट्रांसफार्मर की खोज की गई थी। अगला प्रश्न देखिए, किस गैस का गंध, किस गैस का गंध सड़े हुए अंडे के जैसी होती है बताइए। कहां से खुशबू आती है साथियों सड़े हुए अंडे की? तो हाइड्रोजन सल्फाइड से आती है। आप लोग ध्यान रखेंगे, आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। चलिए भैया, उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा हैबर प्रोसेस का उपयोग करके उत्पादित किया जाता है? तो हैबर प्रोसेस का उपयोग करके तो साथियों अमोनिया का उत्पादन किया जाता है और अमोनिया को उत्पादित किया जाता है। तो राइट आंसर आपका जो जाएगा साथियों वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया एक जीव में ऊर्जा उत्पन्न करती है बताइए। तो कौन सी प्रक्रिया एक जीव में ऊर्जा उत्पन्न करती है? तो जो श्वसन की प्रक्रिया है ना साथियों, यही जीव में ऊर्जा उत्पन्न करती है। आंसर आपका जाना चाहिए ऑप्शन नंबर सी के साथ। फेफड़े की बाहरी आवरण परत को क्या कहा जाता है साथियों बताइए। तो क्या कहा जाता है? फुफ्फुस आवरण कहा जाता है। आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। अस्पताल में निम्नलिखित में से किस विभाग में कैथ लैब होती है, ये आपको साथियों बताना है। और क्या हो सकता है इस क्वेश्चन का राइट आंसर? तो अस्पताल में किस विभाग में, तो कार्डियोलॉजी साथियों विभाग जो होता है, इस विभाग में ही एक लैब होती है जिसको कहा जाता है कैथ लैब। तो आंसर आपका अगर है ऑप्शन नंबर सी तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए साथियों कि एक पेड़ की उम्र का पता कैसे लगा सकते हैं? तो उसके वजन से नहीं, उसकी ऊंचाई से नहीं, वर्तमान में अपनी वार्षिक छल्लों से साथियों बिल्कुल ये आप लोग ध्यान रखेंगे, जो छल्ले होते हैं ना, इनको गिनकर साथियों उनकी आयु का निर्धारण किया जा सकता है, पता लगाया जा सकता है। तो आंसर यहाँ पर जिनका भी ऑप्शन नंबर सी है तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया।
Very good class. तो अब आप लोग देखिए साथियों यहाँ पर Reasoning के पहले क्वेश्चन, पहले साथियों Reasoning के क्वेश्चंस होंगे, उसके बाद मैथ के क्वेश्चंस देखेंगे। तो Reasoning का साथियों पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि उस वेन आरेख का चयन कीजिए जो निम्नलिखित वर्गों के बीच के संबंध को सही ढंग से निरूपित करता है। तो यहाँ पर साथियों माता है, पिता है और पुरुष हैं। देखिए मान लेते हैं ये क्या है, ये पुरुष हैं, और जितने भी साथियों पिता होंगे ना, जितने भी पिता होंगे वो पुरुष के अंतर्गत ही तो आएंगे। और ये मान लेते हैं साथियों ये क्या हो जाएंगे, ये माता हो जाएंगी। तो इस टाइप का साथियों आपको कौन से ऑप्शन में देखने को मिल रहा है साथियों, ऐसा आपको कहां पर नजर आ रहा है? तो कहा जा सकता है ऐसा आपको ऑप्शन नंबर बी में नजर आ रहा होगा। तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। अब उसके बाद देखिए साथियों यहां पर आपको बताने कि कौन कौन से साथियों लेटर आ सकते हैं, ध्यान से देखिए और बताइए साथियों क्या इस क्वेश्चन का सही जवाब आपका हो सकता है। देखिए एक यहां पर लेटर आएगा और बात करें यहां पर एक नहीं बल्कि यहां पर दो लेटर आएंगे, ठीक है। यहां पर साथियों दो लेटर आएंगे और यहां पर कितने लेटर आएंगे, यहां पर भी एक तरीके से साथियों दो लेटर आएंगे और यहां पर एक, यहां पर एक और यहां पर एक। अब देखिए सबसे पहले आपको काम यह करना है कि इन लेटर्स को काउंट कर लीजिए कितने आखिर ये लेटर्स हैं। एक दो, खाली जगह को भी गिनते करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस, यानी कि साथियों बीस लेटर हैं। या तो अगर बात करें कितने का, या तो चार का पेयर बनेगा या साथियों पांच का पेयर बनेगा। तो पहले चार का पेयर बना लेते हैं, अगर ठीक है आंसर मिल जाता है तो ठीक है, वरना पांच पांच का पेयर बनाते हैं। पहले चार का बना लीजिए, एक दो तीन चार, चार का एक अलग बन गया, एक दो तीन चार, चार का ये बना लिया, एक दो तीन चार, ये चार का बन गया, और एक दो तीन चार, ये चार का बन गया, और एक दो तीन चार। अब देखिए साथियों अंत में क्या आ रहा है, आर क्यू आ रहा है, अंत में यहां पर भी आर क्यू है। तो यहां पर अगर बात करें आर तो है लेकिन क्यू नहीं है, तो साथियों यहां पर क्यू बन जाएगा। यहां पर क्यू तो है लेकिन आर नहीं, तो यहां पर आर बन जाएगा। यहां पर आर क्यू दोनों नहीं है अंत में, तो आर क्यू बना लेंगे। देखिए पूरा हमें मिल गया पी एस आर क्यू, तो पी तो है एस बन जाएगा, ये भी साथियों सेम बन गया पी एस आर क्यू, ये भी सेम बन गया पी एस आर क्यू, इसको भी बना लीजिए पी एस आर क्यू, ये पूरा पी एस आर क्यू बन गया, इसको भी पी एस आर क्यू बना लीजिए और इसको भी पी एस आर क्यू बना लीजिए, तो एस यहां पर आ जाएगा। अब देख लीजिए आपने अपने पेन से कौन कौन से लेटर लिखे उनको एक बार लिख लीजिए अलग को। तो आपने एस लिखा, आर लिखा, क्यू लिखा, एस लिखा, आर लिखा, क्यू लिखा और एस आर लिखा, उसके बाद एस आर लिखा आपने, उसके बाद साथियों पी लिखा, क्यू लिखा, पी लिखा, क्यू लिखा और एस लिखा। अब देख लीजिए ये कौन से ऑप्शन में है साथियों, जिस ऑप्शन में ये है ना वही ऑप्शन आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। एस आर क्यू ए कहां पर है, एस आर ये हो गया, क्यू एस ये हो गया और आर पी क्यू एस साथियों ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या होगा।
दिए गए विकल्पों में से वो संख्या आपको साथियों चुनना है यहाँ पर जो निम्नलिखित श्रेणी में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आए। कुल मिला के साथियों एक सीरीज वाला क्वेश्चन है, प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर आपको बताना है कौन सा नंबर आएगा। देखिए और बताइए सही जवाब क्या होगा। देखिए सिंपल सी बात है, पहले 16 में कितना माइनस यहाँ पर हुआ है तो माइनस सात माइनस हुआ है, 16 में सात माइनस करेंगे तो 9 आ जाएगा। अब ये तो साथियों एकदम मतलब यहाँ पर माइनस किया गया, यहाँ पर एकदम बढ़ा दिया गया, तो कितना बढ़ाया गया साथियों, यहाँ पर मैं कह सकता हूं 18 बढ़ाया गया। चलिए उसके बाद यहाँ पर कितने माइनस किया गया, एक तरीके से माइनस ही किया गया है, तो कितना माइनस किया गया, माइनस आठ माइनस यहाँ पर किया गया है। ये भी एकदम साथियों बढ़ गया, मतलब गुणा हो गई। और इसकी अगर बात करें छिहत्तर से अगर बात करें यहाँ पर साथियों नौ माइनस किया गया है। देखिए यहाँ पर पहले में सात माइनस किया, एक छोड़ा, दूसरे में आठ माइनस किया, उसके बाद छोड़ा, नौ माइनस किया, मतलब सात माइनस किया, आठ माइनस किया, नौ माइनस किया, तो इसको छोड़ेंगे यहाँ पर साथियों दस माइनस करना होगा। और जब यहाँ पर साथियों दस माइनस करेंगे तो 335 में से 10 माइनस करने पर 325 आपका आंसर आ जाए। क्या 325 ऑप्शन में है कहीं पर? तो बिल्कुल साथियों ऑप्शन में है, लेकिन अभी हमें दुविधा है कि ये जो हम एक एक को छोड़कर कर रहे हैं कि ये सही होगा। अब अगर बात करें, देखिए ये 9 से आपको इतना तो आपको पता चल गया, इसका, इसका, ठीक है ना, इसका, ये तो आपको पता चल गया, लेकिन अब इसका मतलब क्या होगा, ये यहाँ पर अगर बात करें नौ तिया आपका कितना होता है साथियों, 27 होता है, तो 9 से 27 हुआ, नौ तिया 27 हो गया। उसके बाद क्या साथियों 19 तिया 27 होता है, तो नहीं साथियों 19 चौक साथियों कितना होता है, ये 76 होता है। देख लीजिए, ठीक है, 19 चौक आपका मतलब इसकी गुणा 4 से हो जाएगी, ठीक है, और इसकी गुणा साथियों किससे हो जाएगी, 67 की अगर बात करते हैं तो 5 से आप गुणा कराओगे, सात पंजे पैंतीस, पैंतीस आ जाएगा, पैंतीस का 5 आ जाएगा, 3 चला जाएगा, छह पंजे तीस और तीन तैंतीस है। तो ये ऐसे होगा साथियों, मतलब इसकी गुणा 3 से, फिर अगले नंबर 4 से, फिर इसकी नंबर 5 से, और नीचे जो खेल चल रहा है वो 7 माइनस किया, फिर 8 माइनस किया, फिर 9 माइनस किया, तो फिर 10 माइनस करेंगे तो ये नंबर बिल्कुल साथियों सही है और आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी के ही साथ जाएगा। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए साथियों, एक कथन आपके सामने, एक नहीं बल्कि दो कथन आपके सामने हैं और दो ही निष्कर्ष आपके सामने हैं। सबसे पहले आपको साथियों कथनों को पढ़ना है और फिर उसके बाद उसके अकॉर्डिंग निष्कर्ष देखिए और मुझे बताइए कि कौन सा निष्कर्ष सही है और कौन सा निष्कर्ष गलत है। पहले कथन में लिखा हुआ है कि कुछ तारे ग्रह हैं, तो ये मान लीजिए साथियों क्या हो जाएंगे, ये तारे हो जाएंगे, और मान लेते हैं साथियों क्या इतने इतने तारे, इतने तारे क्या हैं, इतने तारे ग्रह हैं, तो ये साथियों तारे हो गए और ये क्या हो गए, ये आपके साथियों ग्रह हो गए। उसके बाद कहा है कुछ ग्रह धूमकेतु हैं, तो मान लेते इतने ग्रह साथियों क्या हो जाएंगे, इतने ग्रह आपके साथियों क्या हो जाएंगे, धूमकेतु हो जाएंगे। अब निष्कर्ष पढ़िए और निष्कर्ष को देखकर बताइए कौन सा निष्कर्ष सही है। कुछ धूमकेतु ग्रह हैं, कुछ धूमकेतु, बिल्कुल साथियों इतने धूमकेतु क्या है, ग्रह हैं, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सभी तारे धूमकेतु हैं, तो तारे तो साथियों यहाँ पर हैं और धूमकेतु यहाँ पर है, दूर दूर तक कोई नाता नहीं, कोई रिश्ता नहीं, तो ये आपका गलत हो जाएगा साथियों। कुल मिला के अगर बात करें कथन एक सही है और ऐसा कहां पर लिखा हुआ है, ऐसा कहां पर लिखा हुआ है साथियों, ऐसा तो आपका ऑप्शन नंबर डी में आपको नजर आ रहा होगा। तो एग्जाम में साथियों इस टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा तो आपको छोड़ के नहीं आना है, बल्कि उस क्वेश्चन का सही जवाब देकर आना है। चलिए अब उसके बाद देखिए साथियों यहां पर अगर बात करें, लिखा हुआ है कि जिनके फलकों पर एक से छह तक, ये तो लिखा ही होता है साथियों, एक से छह तक फलक होंगे, उस संख्या का पता लगाइए जो संख्या छह वाले फलक के विपरीत है। चलिए तो इसको भी देख लेते हैं साथियों, क्या इसमें है क्या नहीं है। छह के विपरीत आपको बताना है। मान लीजिए अगर ये दो है, दो का विपरीत क्या होगा, दो का विपरीत इधर वाला होगा, तीन के उधर वाला होगा, ठीक है ना। तो ऐसे ही साथियों छह का विपरीत आपसे पूछा जा रहा है। अब मुझे एक बात बताइए कि यहां पर कोई ऐसा नंबर है जो सेम सेम हो, बिल्कुल तीन यहां पर भी है और तीन यहां पर भी है, तो इस वाले का हम लिख लेते हैं साथियों, एक तो ये वाला तीन हो जाएगा और ये एक ये तीन वाला हो जाएगा। अब तीन के बाद कौन सा आया है, दक्षिणावर्त में घुमाइए जरा, तीन के बाद एक आया है तो एक लिख लेंगे, एक के बाद चार आया है तो चार लिख लेंगे। उसके बाद दूसरा काम ये तीन है ना, तीन के बाद क्या आया है तो दो आया है, दो लिख लेंगे, और दो के बाद क्या आया है साथियों, पांच आया है तो पांच लिख लेंगे। इसका मतलब ये होता है, हमें ये पता चल गया कि चार का अगर विपरीत आपसे पूछा जाता तो आप पांच बताते, अगर एक का विपरीत आपसे पूछा जाता तो आप दो बताते, लेकिन यहां पर तीन का विपरीत पूछा गया, तीन का नहीं साथियों छह का विपरीत पूछा गया है। तो अगर बात करें साथियों अब बचा ही क्या, अब बचा क्या, एक भी हो गया, दो भी हो गया, तीन भी हो गया, चार भी हो गया, पांच भी हो गया, तो तीन का विपरीत पूछा गया है साथियों, जाहिर सी बात है यहाँ पर छह नंबर ही आएगा मजबूरन, क्योंकि छह ही साथियों नंबर होते हैं टोटल। तो कुल मिला के अगर बात करें साथियों, यहाँ पर अगर बात करें कुल मिला के, मतलब कुल मिला के छह वाला आपसे पूछा गया था, छह का विपरीत क्या होगा, तो छह का विपरीत जो होगा ना साथियों वो एक तरीके से तीन ही होगा, ठीक है ना, तीन ही होगा, तो तीन ही आपका राइट आंसर जाएगा। और जिनका भी आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर ए है तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए अब उसके बाद देखिए साथियों यहां पर मैं आपको दिखला देता हूं थोड़ा सा जूम करके यहां पर। चलिए अब यहां पर देखिए साथियों और बताइए सही जवाब क्या है। यहां पर आपको जो ये आकृति आपको ये नजर आ रही है ना, आपको बताना है ये आकृति आपको कहां पर दिख रही है, ऑप्शन नंबर ए में, बी में, सी में, या आपको कहां पर दिख रही है साथियों डी में, ये आपको देखना है और बताना है साथियों आपका सही जवाब यहां पर क्या हो सकता है। चलिए देखिए यहां पर अगर बात करें, एक यहां पर एक आयत टाइप का है, ठीक है, तो क्या आपको यहां पर आयत दिख रहा है? ये तो ऊपर को आयत है और ये नीचे को है, यहां पर तो बिल्कुल उल्टा है तो यह नहीं हो सकता। यहां पर आयत तो है साथियों, लेकिन उसके ऊपर ये चौकोर टाइप का है, उसके ऊपर ये नहीं है तो ये भी नहीं हो सकता।
यहाँ पर अगर बात करें, यहाँ पर साथियों आपको आयत भी नजर आ रही है, यहाँ पर आपको ये भी ऐसा ऊपर को नजर आ रहा है जैसे यहाँ पर है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा गैप है, यहाँ पर कोई गैप नहीं है साथियों। लेकिन आप जो यहाँ पर देखेंगे चौकोर है बिल्कुल साथियों, एक ऊपर टेढ़े में चौकोर यहाँ पर भी है और यहाँ पर थोड़ा सा गैप भी है और साथियों ये जीरो टाइप का भी बना हुआ है जैसे यहाँ पर बना हुआ है। तो कुल मिला के आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा और जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका यहाँ पर क्या हो सकता है। N O T I O N को क्या लिखा जाता है? एक तीन एक दो सात एक आठ, यहाँ पर तो नंबर बहुत हैं कुल मिला के, जितने ये हैं साथियों उसके डबल लग रहे हैं एक तरीके से अगर बात करें। देखिए N O T I O N को साथियों ये लिखा जाता है, तो उसी प्रकार आपको बताना B E A U T I F I को साथियों क्या लिखा जाएगा। यहाँ पर एक चीज मुझे नोटिस करी है मैंने क्या कि एन यहाँ पर भी है और एन यहाँ पर भी है और एन का जो कोड आया है ना साथियों वो तेरह आया है। क्या आया है? तेरह आया है। यहाँ पर कहीं एन है नहीं है, तो ऐसा भी नहीं है साथियों कि कोड है, मान लीजिए एन का कोड तेरह है तो एन का कोड यहाँ पर होता तो तेरह लिखते, ऐसा भी नहीं है क्योंकि ऐसा ही नहीं। तो उसके बाद साथियों अगर बात करें ओ का कोड, ओ का कोड यहाँ पर क्या है साथियों बारह है और यहाँ पर भी बारह है। लेकिन ओ की बात करें साथियों, ओ का विपरीत एल होता है और एल का कोड होता है साथियों बारह। और कहीं ऐसा तो नहीं साथियों कि एन का विपरीत होता है एम और एम का कोड होता है साथियों तेरह, ऐसा तो नहीं, ऐसा ही है साथियों। टी का विपरीत की अगर बात करें साथियों जी होता है और जी का यहाँ पर लिखा हुआ एक तरीके से लेटर पोजीशन साथ होती है। तो समझ में आ गया साथियों अब क्या है। देखिए बी की जगह पे क्या लिखेंगे, बी का विपरीत क्या होता है, वाई होता है और वाई होता है साथियों पच्चीस नंबर पर। तो पच्चीस कहां पर लिख रहा है आपको, एक तो ये दिख रहा है, ये दिख रहा है, ये दिख रहा है, ये दिख रहा है। उसके बाद अगर बात करें वाई का विपरीत क्या होता है, वाई का विपरीत साथियों बी होता है, तो दो होना चाहिए। अब दो यहां पर है, यहां पर है, या तो साथियों ये आंसर होगा या आपका ये आंसर होगा, ठीक है। चलिए उसके बाद अगर बात करें ई का विपरीत क्या होता है, ठीक है, आपका एल ओ वी ई आपने पढ़ा होगा ना, तो वी हो जाएगा, वी हो जाएगा। वी किस पर आता है साथियों, बाईस पर आता है, तो बाईस यहां पर आ जाएगा। बाईस साथियों सिर्फ यहां पर है ना यहां पर है, और ये तो आंसर ही नहीं हो सकता। तो कुल मिला के आपका आंसर जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। सारा आपको चेक नहीं करना है, क्यों सारा आप सारा चेक करके टाइम वेस्ट करोगे, सारा चेक करोगे तब भी आंसर यही होगा, और छोटा सा चेक किया है तब भी आंसर यही होगा। एग्जाम में आपको साथियों बिल्कुल ऐसी गलती नहीं करना है, क्योंकि टाइम बहुत कम होता है साथियों आपके एग्जाम में। चलिए अब उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या हो सकता है। देखिए।
छह मित्र हैं A B C D E F, एक सीधी क्षैतिज पंक्ति में उत्तर की ओर मुंह करके बैठे हैं। चलिए तो साथियों एक पंक्ति यहां पर है, यहां पर कुल मिला के छह लोग बैठे हैं, एक दो तीन चार पांच छह, छह लोग यहां पर बैठे हैं। कहा गया है कि उत्तर की तरफ मुंह है, इनका सबका मुंह ऊपर की तरफ है। बैठे हैं। एफ और सी के बीच में कौन बैठा है साथियों, बी बैठा है, ठीक है। तो एफ और सी के बीच में हम बैठा लेते हैं साथियों, एफ और सी के बीच में, एफ और सी के बीच में साथियों बी आपका बैठ जाएगा। उसके बाद लिखा हुआ है कि ई जो है ना, ई ये सी के दाईं ओर तीसरे स्थान पर है, तो सी कहां पर है, सी यहां पर है, और सी का दायां किधर होगा साथियों, इधर को होगा, तो तीसरे स्थान पर, मतलब एक दो तीन, तो यहां पर साथियों ई आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या लिखा हुआ है, डी जो है ना, डी ये ई के बाईं ओर ठीक बगल में बैठा है। ई का, ई किधर है, ई ये है, ई का बायां किधर होगा, ये होगा, तो डी साथियों यहां पर बैठा है। उसके बाद कहा गया है कि बी के दाईं ओर दूसरे स्थान पर कौन बैठा है, बी के दायां ये होगा, ये होगा, तो बताना है आपको कि यहां पर कौन बैठा है। देखिए अगर बात करें यहां पर ए की सिर्फ कमी है, ए से एफ तक है ना, तो ए से एफ तक सब है, सिर्फ ए की कमी है, तो ए साथियों यहां पर होना चाहिए। कुल मिला के आपका भी आंसर जाएगा जहां पर ऑप्शन नंबर ए लिखा होगा, यानी कि ए लिखा होगा जो कि ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि जटिल का सरल से वही संबंध है जो संकुचन का है। देखिए जटिल की अगर बात करें ना, तो जटिल का विलोम होता है साथियों सरल, जटिल का विलोम होता है सरल। और जब हम बात करते हैं साथियों संकुचन का विलोम क्या होता है, तो संकुचन के विलोम की अगर बात करें, संकुचन का विलोम साथियों प्रसार होता है। तो आंसर यहां पर अगर है आपको ऑप्शन नंबर बी, तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। इस क्वेश्चन को देखिए साथियों और इस क्वेश्चन का सही जवाब आपका क्या हो सकता है बताने की कोशिश कीजिए। देखिए लेटर पोजीशन की अगर बात करें तो के की, के का अगर बात करें साथियों एल आया है, आई का यहाँ पर जेड आया है, ऐसा कुछ हो रहा है तो लेटर पोजीशनिंग साथियों करा लीजिए। के की बात करें साथियों, के आपका 11 पर आता है, आई 9 पर आता है, एल साथियों आपका 12 पर आता है, ओ आपका, ओ आपका 15 पर आता है। तो यहाँ पर मैं 12 लिख देता हूँ। यहाँ पर साथियों 12 पर आता है, ओ आपका 15 पर आता है, जी 7 पर और आर 18 पर, ए 1 पर और एम साथियों 13 पर आता है। अगर उसके बाद साथियों यहाँ पर अगर बात करें तो एल आपका फिर 12 पर आता है, जेड 26 पर आता है। अब मैं इसकी करा रहा हूँ। क्यू साथियों 17 पर आता है और एफ 6 पर आता है और एन 14 पर आता है, के 11 पर, एच 8 पर और जे आपका 10 पर आता है। यहां पर अगर बात करें साथियों कैसे क्या हो रहा है, देखिए यहां पर है ना, ये आपका 11 है और 11 से ये 10 हो गया, यहां पर 9 है और यहां से 8 हो गया है, यहां पर 12 है साथियों और ये 11 हो गया है और यहां पर क्या है, यहां पर 15 है तो यहां पर 14 हो रहा है। तो इस टाइप से साथियों हो रहा है, मतलब इसमें आपको एक घटाना, इसमें एक घटाना, इसमें एक घटाना है। तो मैं कह सकता हूं कि 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 हैं साथियों, कितने हैं, 8 हैं, तो 8 डैश हम लोग खींच लेते हैं यहाँ पर, 1 2 3 4 5 6 7 8।
अब ए में से अगर एक घटाएँगे ना साथियों तो कितना आएगा, तो जेड आएगा, तो यहाँ पर जेड आएगा। अब ऑप्शन में से देखिए कहाँ पर जेड है साथियों, तो ऑप्शन नंबर डी में जेड है, तो यही आपका राइट आंसर है। एग्जाम में अब आपको आगे और चेक नहीं करना, यही आंसर होगा, लेकिन मैं आपको पूरा करके दिखला देता हूं। आई होता है साथियों नौ पर ए आठ हो जाएगा, आपका एच आ जाएगा यहाँ पर, आर होता है अठारह पर सत्रह पर आ जाएगा साथियों, क्यू आ जाएगा, और यहाँ पर साथियों सी है तो यहाँ पर साथियों बी आ जाएगा, और फिर अगर बात करें साथियों यहाँ पर क्यू आ जाएगा, फिर ये जेड आ जाएगा, फिर ये साथियों ई आ जाएगा और फिर ये एस आ जाएगा। तो कुल मिला के आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका यहां पर क्या हो सकता है, बताइए। चलिए यहां पर अगर बात करें एक वस्तु के अंकित मूल्य पर 10% की और 5% की क्रमिक छूट देने के बाद वो वस्तु चौंतीस सौ बीस रुपए में बेची जाती है। वस्तु का अंकित मूल्य आपसे पूछा जा रहा है। अच्छा, ये जो छूट दी गई ना, ये अंकित मूल्य पर ही छूट दी गई है। मान लेते हैं साथियों अंकित मूल्य, हम यहाँ पर अंकित मूल्य पूरा पूरा लिखें या एक्स लिख दें, यहाँ पर एक्स लिख देते हैं, ज्यादा आसान रहेगा, बार बार अंकित मूल्य बहुत लंबा चौड़ा नहीं लिखना पड़ेगा। तो अंकित मूल्य पर दस प्रतिशत की छूट दी गई, यानी कि नब्बे रुपए में वो दिया गया, नब्बे प्रतिशत में वो दिया गया, तो नब्बे बटे सौ आ जाएगा। उसके बाद कहा गया कि फिर से पांच प्रतिशत की छूट दी गई, यानी कि साथियों फिर वो पचानवे रुपए में दिया गया, यानी कि पचानवे प्रतिशत में दिया गया। और ये दो छूटें देने के बाद वो वस्तु साथियों चौंतीस सौ बीस रुपए में बेची जाती है, यानी कि बराबर चौंतीस सौ बीस आ जाएगा। अब अंकित मूल्य आपसे पूछा जा रहा है ना, और अंकित मूल्य आपका एक्स है, तो इसको पूरे को कैलकुलेट करो और एक्स का मान निकाल दो, वही आपका आंसर हो जाएगा। अब इसको छोटा कर लीजिए, जीरो से जीरो कट जाएगा, पांच दूना आपका दस हो जाएगा और पांच एकम पांच, पांच नीम आपका पैंतालीस हो जाएगा। अब अगर बात करें साथियों एक्स बराबर क्या आ जाएगा, ये चौंतीस सौ बीस है, चौंतीस सौ बीस ऐसा ही हो जाएगा। अगर बात करते साथियों ये दस है और ये साथियों बीस है, तो यहाँ पर कुल मिला के दो सौ आपका आ जाएगा। और नीचे साथियों क्या आ जाएगा, नीचे आपका उन्नीस आ जाएगा और कितना आ जाएगा साथियों, नौ आ जाएगा। इतनी सी बात है साथियों। चलिए अब अगर बात करें ना साथियों, देखिए तीन से कट कर लेना, तीन एकम तीन, तीन तीन नौ हो जाएगा और तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, इसको कट कर रहे हैं, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन चौक आपका बारह और ये जीरो हो जाएगा। फिर से एक बार कोशिश कीजिए तीन से कट करने की, तो तीन तीन आपका क्या हो जाएगा साथियों, नौ हो जाएगा, दो बचेगा, तीन सत्ते इक्कीस, तीन अट्ठे चौबीस हो जाएगी, आ जाएगा। तो अब अगर बात करें साथियों क्या आपके सामने देखिए उन्नीस एकम उन्नीस, उन्नीस दूना आपका अड़तीस हो जाएगा, यानी कि बीस की गुणा दो सौ से करना है तो दो दूना चार, यानी कि चार हजार आपके इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। तो जिनका भी आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर सी है तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका यहां पर क्या हो सकता है। चलिए।
बढ़िया क्वेश्चन है साथियों, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या होगा। कहा जा रहा है कि एक वस्तु को 170 रुपए में बेचा जाता है, बेचने पर एक व्यक्ति को 15 प्रतिशत की हानि होती है। कभी भी साथियों ऐसा कहे कि हमने किसी वस्तु को 200 में बेचा तो 10 प्रतिशत की हानि हुई, तो 10 प्रतिशत की हानि का मतलब साथियों ये हुआ कि उसको 90 प्रतिशत में आपने बेचा और कितने रुपए में बेचा, 200 रुपए में बेचा। कहा जाए 200 रुपए में बेचने पर 10 प्रतिशत की हानि हुई, यानी कि 90 प्रतिशत बराबर क्या हो जाएगा, 200 हो जाएगा। तो अब हमें 100 प्रतिशत की वैल्यू निकालना होगी। कैसे निकालेंगे, 200 गुणा में 100 लगा देंगे और बटे में साथियों 90 आ जाएगा। तो इसको कैलकुलेट करोगे हमें 100 प्रतिशत की वैल्यू मिल जाएगी, यानी कि वो मूल्य हमें मिल जाएगा जिस पर बेचने पर ना हमें प्रॉफिट हो ना हमें लाभ हो। अब अगर बात करते हैं साथियों इस क्वेश्चन की, तो 15 प्रतिशत की हानि होती है, यानी कि उस वस्तु को पचासी प्रतिशत में बेचा जाता है और प्रश्न में दिया गया उसको 170 में बेचा जाता है। ठीक है, तो यहां पर अगर बात करें उसका क्रय मूल्य एक तरीके से क्या होगा, तो 100 प्रतिशत का निकालने के लिए 170 इंटू हंड्रेड बटे में साथियों पचासी आ जाएगा। ठीक है ना, पचासी आ जाएगा, सत्रह एकम सत्रह हो जाएगा, सत्रह पंजे पचासी हो जाएंगे, पांच एकम पांच, पांच दूना आपका दस हो जाएगा, दो की सौ से गुणा करेंगे साथियों क्या आ जाएगा, दो सौ आ जाएगा। यानी कि कहा जा सकता है कि उस वस्तु का कॉस्ट प्राइस क्या होगा, दो सौ होगा, यानी कि क्रय मूल्य साथियों क्या होगा, दो सौ होगा। अब उसके बाद की लाइन पढ़िए कि यदि वह दो सौ छह रुपए पॉइंट चार जीरो में बेची जाती है तो उसे कितने रुपए का प्रॉफिट होता है। देखिए दो सौ में खरीदी गई और छह और कितने में साथियों एक्स्ट्रा में छह, इतने रुपए का तो लाभ हुआ, छह रुपए चालीस पैसे का लाभ हुआ एक तरीके से कह सकते हैं, लेकिन इसको प्रतिशत में आपको बदलना है, ये आपसे कहा जा रहा है। तो इसको प्रतिशत में बदलेंगे साथियों, गुणा सौ लगाएंगे और गुणा सौ लगाएंगे, भाग देंगे क्रय मूल्य से नीचे जो आपका दो सौ है। दो नंबर के बाद पॉइंट लगाए, पॉइंट गायब करेंगे, नीचे साथियों दो जीरो बढ़ जाएगा। अब इससे ये आपका कट जाएगा, अब ऊपर आपका आ जाएगा 640, नीचे आपका साथियों आ जाएगा 200। इस जीरो से ये जीरो कट जाएगा, यहां पर अगर बात करेंगे दो से कट करेंगे बत्तीस आ जाएगी, यहाँ पर आपका दस आ जाएगा। इस जीरो को हटाएंगे और यहाँ पर पॉइंट लगाएंगे, यानी कि अगर बात करते हैं साथियों तीन पॉइंट दो प्रतिशत का प्रॉफिट होगा। और ऐसा कहां पर लिखा हुआ है साथियों, ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है, तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्रमशः 6 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर भुजाओं वाले तीन ठोस धात्विक घन हैं। मान लेते हैं साथियों एक तरीके से घन है ये, एक घन ये हो गया, एक घन ये हो गया, एक घन ये हो गया। मान लीजिए कहा गया है साथियों, क्या कहा गया है कि इनकी भुजाओं के बारे में साथियों बताया गया है कि अगर मान लीजिए इसकी छह भुजा है, इसकी आठ भुजा है, इसकी दस भुजा है, तो ये तीन ठोस धात्विक घनों को अगर इन तीनों को कुल मिला के पिघलाया जाता है, ये कहा गया है कि अगर पिघलाया जाता है तो उसके बाद एक नया ठोस, मतलब इन तीनों को पिघलाकर एक नया घन मान लीजिए बनाया जाता है, तो नए घन की भुजा की माप साथियों कितनी होगी। देखिए अगर बात करें इन तीनों का, अगर इसको पिघलाकर ये बनाया जाता है तो इसका आयतन क्या, इसका आयतन और इसका आयतन साथियों बराबर होगा, ये बात आपको ध्यान रखना है। अब साथियों बढ़ते हैं हम लोग इस सवाल के जवाब की तरफ, क्या होगा देखिए। मान लेते हैं साथियों पहले वाले का जो घन है ना उसकी भुजा कितनी है, छह है, तो मान लेते हैं ए बराबर छह है। दूसरे वाले की कितनी है साथियों, मान लेते हैं ए टू बराबर साथियों आठ है और ए थ्री की अगर बात करें तो कितनी है साथियों, दस है। अब यहाँ पर एक बड़ा वाला भी है, एक बड़ा वाला भी है साथियों, उसको मान लेते जो इन तीनों को बनाकर बनाया जाता है ना, उसको मान लेते हैं साथियों इतना है। तो उसकी इसकी घन की भुजा मतलब इसकी भुजा ही आपको एक तरीके से चाहिए है, ठीक है ना। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं साथियों, यहाँ पर अगर बात करें इस ए वाले की भुजा हमको चाहिए है, अगर बात करें इसका आयतन, इसका आयतन और मैंने कहा था कि इनका आयतन बराबर है, तो इनके आयतन की बात करें, इनका आयतन प्लस ये वाले का आयतन, ये दो है, ये एक है, और प्लस अगर बात करें इसका आयतन, ये आपका तीन हो जाएगा, बराबर है ये मतलब, ठीक है ना। अगर बात करें अभी हमें ए की वैल्यू चाहिए है, वो हम पता कर लेंगे, देखिए कैसे करेंगे। ए की बात करें, ए कितना है, छः है, तो छः का क्यूब कितना हो जाएगा साथियों, 216 हो जाएगा। ए क्यूब कितना है, यानी कि आठ का क्यूब साथियों कितना हो जाएगा, आपको मालूम होना चाहिए, 512 हो जाएगा। और ए तीन कितना है, दस है, तो दस का क्यूब कितना हो जाएगा साथियों, एक हज़ार हो जाएगा। तो इनको अगर साथियों जोड़ेंगे तो एक हज़ार पाँच सौ बारह कितना हो जाएगा, पंद्रह सौ बारह हो जाएगा। और दो सौ सोलह अगर साथियों उसमें जोड़ते हैं तो ये आठ, ये दो, ये सात, ये एक आ जाएगा, यानी कि ए क्यूब कितना आएगा साथियों, सत्रह सौ अट्ठाईस आएगा। और अगर बात करें ए क्यूब सत्रह सौ अट्ठाईस का मतलब है कि ये किसी संख्या का घन होगा, तो ये बारह का साथियों घन होता है। किसका घन होता है, बारह का घन होता है। तो ए बराबर कितना आ जाएगा साथियों, बारह आ जाएगा। तो बारह आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर सी में भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। पचहत्तर भाग तीस ऑफ पांच बटे सात, यहां पर साथियों कुछ मिसिंग है, वो मैं आपको बता देता हूं क्या यहां पर मिसिंग। देखिए पचहत्तर जैसे लिखा, पचहत्तर भाग यहां पर तीस ही आएगा, पचहत्तर भाग तीस और माइनस तीन बटे यहां पर चार है और उसके बाद ऑफ है, फिर ये सब है। अब अगर साथियों सबसे पहले अगर बात करें, सबसे पहले जो ब्रैकेट के अंदर है इसको आप लोग सॉल्व कर लीजिए, तो तीन तिया नौ हो जाएगा और नौ और एक साथियों कितना हो जाएगा, नौ और एक आपका दस हो जाएगा, यानी कि दस बटे तीन आ जाएगा। उसके बाद माइनस लिख दिया, तीन एकम तीन, तीन और दो साथियों पांच बटे यहाँ पर तीन आ जाएगा। अब अगर बात करते हैं नीचे, नीचे तो सेम है तीन, तो एक बार उतार लेंगे, ऊपर साथियों दस माइनस पांच आ जाएगा, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, पांच बटे तीन आ जाएगा। यानी कि पूरा इसको कैलकुलेट करके साथियों, इसको कैलकुलेट करके कितना आएगा, पांच बटे तीन आएगा। माइनस लगा, माइनस लगा लिया। अब अगर बात करें इसको सॉल्व करा लेते ना, ठीक है, तो पांच बटे सात लिखा है तो पांच बटे साथियों हमने सात लिख लिया। इस भाग का निशान हम इसको गुणा में बदल लेंगे, लेकिन गुणा में बदलने के बाद एक शर्त होती है कि इसकी उल्टा पलटी होगी। जैसे नौ बटे चौदह लिखा है ना, तो चौदह बटे साथियों यहाँ पर नौ हो जाएगा और माइनस पांच बटे तीन ये है। अब देखिए साथियों सात एकम सात, सात दूना आपका चौदह हो जाएगा, ठीक है।
अब क्या हो जाएगा, पाँच दूना आपका दस हो जाएगा और यहाँ पर नीचे आपका नौ आ जाएगा, माइनस पाँच बटे तीन आ जाएगा। अब इसको साथियों आप देख लीजिए कितना कितना आपके पास आ गया, दस बटे नौ आ गया, माइनस पाँच बटे तीन आ गया। अब यहाँ पर अगर बात करें साथियों, यहाँ पर क्या था, यहाँ पर तीन बटे चार था। और फिर ये क्या था साथियों, फिर आपका अगर बात करें ये आपका पचहत्तर था, पचहत्तर था, उसके बाद साथियों भाग तीस था, उसके बाद माइनस तीन बटे चार था, उसके बाद यहाँ पर ऑफ था। अब यहाँ पर चूंकि साथियों ऑफ है तो यहाँ पर इसका मतलब गुणा आ जाएगा, यानी कि दस बटे नौ से पहले गुणा आ जाएगा और ये तीन बटे चार लिखा हुआ है, तीन बटे चार साथियों लिख जाएगा। ये क्या है, ये पचहत्तर, पचहत्तर बटे तीस है ना, मतलब पचहत्तर भाग तीस, तो पंद्रह दूना तीस हो जाएगा, पंद्रह पंजे पचहत्तर हो जाएंगे, यानी कि इसकी जगह पाँच बटे दो आ जाएगा गुणा में, पाँच बटे दो आ गया। तो अब आपके पास साथियों कितना रहा, इतना रहा जितना आपके सामने। अच्छा यहाँ पर माइनस आएगा, यहाँ पर मैंने गुणा का निशान क्यों लगा दिया, यहाँ पर तो माइनस आएगा, क्यों, क्योंकि यहाँ पर भी माइनस है। चलिए अब अगर साथियों बात करते अब किसको सॉल्व कराना है, अब इसको सॉल्व करा लीजिए, दो आ जाएगा यहाँ पर और यहाँ पर साथियों दस आ जाएगा। तो अब आपके सामने जो आया है पाँच बटे दो माइनस पाँच तिया आपका पंद्रह हो जाएगा, पाँच तिया पंद्रह और ये आप क्या हो जाएगी आपका अट्ठारह हो जाएगा, माइनस पाँच बटे तीन यहाँ पर साथियों आ जाएगा। चलिए ठीक है, अब अगर बात करें साथियों इसको कैलकुलेट करा ले, इस पूरे को कैलकुलेट करा ले, पाँच बटे दो आप, आपके पास आ गया है। अच्छा इसको और ये कट रहा है, तीन पंजे आपका पंद्रह हो जाएगा, तीन छंग अट्ठारह हो जाएगा। अब आपके पास साथियों क्या आया, अब आपके पास आया है पाँच बटे दो माइनस पाँच बटे छः माइनस पाँच बटे तीन आपके पास आ गया है। देखिए अब अगर बात करें इसको और इसको कैलकुलेट करा लेते, छः यहाँ पर है ना, इसको भी छः बना लो, आसान रहेगा। इसको छः बनाओगे तो साथियों तीन से गुणा कराओगे और इसकी भी तीन से गुणा कराओगे तो कहा जा सकता है ऊपर साथियों कितना हो जाएगा, ऊपर तीन पंजे पंद्रह आपका हो जाएगा और नीचे आपका कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। तो नीचे तो छः हो जाएगा साथियों, ऊपर पंद्रह हो जाएगा, नीचे भी छः, नीचे भी छः, तो एक बार छः आ जाएगा और ऊपर पंद्रह में से पाँच जाएगा तो दस आ जाएगा। यहाँ पर कितना था, पाँच बटे तीन था, इसको भी साथियों ऐसा करो छः बना लो, तो दो से इसकी गुणा कराओगे तो ये छः बन जाएगा, दो से इसकी गुणा कराओगे तो ये दस बन जाएगा, नीचे भी छः, इधर भी छः, इधर भी छः हो जाएगा और दस में से दस जाएगा तो साथियों जीरो बचेगा। तो आंसर आपका क्या जाएगा, जीरो बटे छः जाएगा। और जब ऐसा होता है कि जीरो के बटे में कोई नंबर होता है तो वहां पर आंसर आपका जीरो ही होता है। तो जीरो ऑप्शन में है, बिल्कुल है साथियों, ऑप्शन नंबर बी में है, तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है।
एक वस्तु का अंकित मूल्य चार सौ पचास रुपये है, इसे दस प्रतिशत, एक्स प्रतिशत और बीस प्रतिशत की तीन क्रमिक छूटों के बाद इसको दो सौ सड़सठ पॉइंट तीन जीरो रुपये में बेचा जाता है। एक्स का मान आपसे साथ यहाँ पर पूछा जा रहा है। देखिए अंकित मूल्य साथियों कितना है? अंकित मूल्य है 450। इस 450 पर यानी कि इस अंकित मूल्य पर साथियों पहले जब 10% की छूट दी जाती है यानी कि इसको 90% पे बेचा जाता है, क्या कह सकते हैं 90/100 हो जाएगा। ठीक है, एक्स प्रतिशत की बात आई, देखिए कभी भी मान लीजिए जिसके 10% यहाँ पर है तो हमने उसको कितना लिखा एक तरीके से 100 माइनस दस, सौ माइनस दस बटे सौ ऐसे ही करके तो लिखा, तभी तो साथियों 100 में से 10 जाएगा तो 90 बटे बचेगा, यानी कि 90 में से 100 होगा। 20 होता तो हम क्या लिखते साथियों, यहाँ पर 100 माइनस बीस लिखते, 20 लिखते, लेकिन ये संख्या हमें पता है तो, तो हमने यहाँ पर घटा दिया। लेकिन अगर ये संख्या साथियों हमें पता ना होती तो हम क्या करते, तो हम 100 माइनस एक्स कर देते। अब जैसे कि ये यहाँ पर एक्स प्रतिशत है तो यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा साथियों, 100 माइनस एक्स बटे सौ करना पड़ेगा। उसके बाद देखिए एक और साथियों छूट दी जाती है 20% की, यानी कि तो कितना हो जाता है 80 बटे सौ हो जाता है। तो अब इन छूटों को देने के बाद वो जो वस्तु बेची जाती है वो साथियों कितने रुपए में बेची जाती है, दो सौ सड़सठ पॉइंट तीन जीरो रुपए में बेची जाती है। तो दो सौ सड़सठ पॉइंट तीन जीरो रुपए में बेची जाती है। एक्स का मान आपसे पूछा जा रहा है, यानी कि ये जो एक्स है ना एक्स, इसका मान साथियों आपसे पूछा जा रहा है कितने प्रतिशत की उसको छूट दी गई। चलिए तो यहां पर अगर बात करें, देखिए x का मान आपको इस पूरे को कैलकुलेट कराना है और x का मान आपको निकालना है। इसकी अगर बात करें तो 20 चौक आपका 80 हो जाएगा, 20 पंजे आपका साथियों 100 हो जाएगा। इसकी अगर कट करें इस जीरो से ये जीरो कट जाएगा, इस जीरो से साथियों ये जीरो आपका कट जाएगा। ठीक है, चलिए अब अगर बात करें, देखिए नीचे आपका 100 है, ठीक है, और नीचे आपका 5 है। अगर इस 5 को भी कट कर दे और 5 नीम 45 कर दे तो कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं। अब बहुत ध्यान से देखिएगा साथियों, अब बहुत ध्यान से देखिएगा, ये 100 माइनस एक्स है ना, 100 माइनस एक्स यहाँ पर हमने लिख लिया, 100 माइनस एक्स बराबर ये क्या लिखा है दो सौ सड़सठ, ये भी साथियों हमने लिख लिया, पॉइंट तीन जीरो भी लिख लिया। अब नीचे कौन कौन सी संख्या है, नीचे साथियों सिर्फ 100 है तो ये 100 लगेगा इसमें नीचे। और अगर बात करें जो ऊपर वाला होगा ना वो भाग में आ जाएगा इसके, तो ऊपर क्या क्या है, 9 है और ये 90 है, यानी कि नौ, नब्बे है तो ये आपका इक्यासी हो जाएगा। ठीक है, और साथियों कितना है, और आपका 4 है तो ये आपका 4 हो जाएगा। अब देखिए दो संख्याओं के बाद पॉइंट लगा है, पॉइंट हटाएंगे साथियों, नीचे दो जीरो बढ़ाएंगे एक लगा के। अब इन 100 से ये 100 आपका कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब एक बार साथियों इसको और कट कर लीजिए। देखिए क्या ये साथियों 4 से कट हो, 4 से कट हो रहा है, देख लेते हैं हम लोग एक बार। 4 से तो नहीं कट हो रहा है, ठीक है, ये 3 से कट हो जाएगा। देख लीजिए 3 एकम आपका 3 हो जाएगा, 3 एकम क्यों, तीन, तीन सत्ते इक्कीस, तीन अट्ठे आपका 24 हो जाएगा। कितना बचेगा साथियों, 2 बचेगा, तीन नीम आपका 27, तीन अट्ठे आपका 24 हो जाएगा, 2 बचेगा 27 बचेगा, तीन नीम 27 और तीन एकम 3 और 0 लग जाएगा। ये कटेगा साथियों 3 से, तीन दूना छः हो जाएगा, तीन सत्ते इक्कीस हो जाएगा, हो जाएगा।
इस जीरो से साथियों ये जीरो कट जाएगा और अगर बात करें तीन नीम आपका कितना आ जाएगा, तीन नीम सत्ताईस आ जाएगा। इसको अगर कट करेंगे तो यहाँ पर लिख लीजिए तीन दूना आपका छः होगा, तीन नीम सत्ताईस होगा, तीन सत्ते इक्कीस होगा और जीरो नहीं होगा, ठीक है। और अब नीचे साथियों क्या बचा है, नौ बचा है और चार बचा है। अब तीन से एक बार और देख लीजिए साथियों, कट हो रहा है, तीन से नहीं कट हो रहा है, देखिए हाँ कट हो जाएगा, या ऐसा करो नौ से ही कट हो जाएगा, नौ कम नौ, नौ दो नौ तीन सत्ताईस हो जाएगा, दो बचेगा सत्ताईस हो जाएगा, नौ तीन सत्ताईस और जीरो का जीरो यहाँ पर लग जाएगा, ठीक है। अब ये भी कट हो गया। अब इसको साथियों चार से कट करा लो, यानी कि 330 को साथियों चार से कट करा लो, आंसर आपका आपके सामने आ जाएगा। चार अट्ठे बत्तीस हो जाएगा, बिल्कुल चार अट्ठे बत्तीस हो जाएगा, एक जाएगा ये दस हो जाएगा, चार दूना आठ हो जाएगा, बिल्कुल एक बचेगा, पॉइंट लगेगा, जीरो बढ़ेगा साथियों, चार दूना आठ हो जाएगा। तो कुल मिला के साथियों बयासी पॉइंट दो यहाँ पर आ रहा है। चलिए अच्छा यहाँ पर एक बात है, देखिए चार अट्ठे बत्तीस होगा ना, चार अट्ठे बत्तीस हो गया, ठीक है। उसके बाद चार अट्ठे बत्तीस में से साथियों जब एक बचेगा तो ये दस हो जाएगा, चार दूना आपका आठ हो जाएगा, आठ हो जाएगा तो साथियों यहाँ पर एक नहीं, यहाँ पर दो बचेगा और पॉइंट लगाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे, चार पंजे आपका कितना हो जाएगा, चार पंजे आपका बीस हो जाएगा। तो इतना कुल मिला के यहाँ पर आता है। अब देखिए, अब यहाँ पर कहा गया है कि x का मान ज्ञात कीजिए, तो x का मान ज्ञात कीजिए साथियों, x का मान वैसे कैसे हम ज्ञात कर पाएंगे, x का मान हम कैसे ज्ञात कर पाएंगे, 100 माइनस एक्स यहाँ पर साथियों हमने लिखा था, बिल्कुल लिखा था 100 माइनस एक्स, तो x की वैल्यू क्या आई है साथियों, बयासी पॉइंट पाँच आई है। तो जब बयासी पॉइंट सौ में से बयासी पॉइंट पाँच घटाओगे तो सत्रह पॉइंट पाँच प्रतिशत बचेगा। यानी कि साथियों यहाँ पर जो बट्टा आपका लग रहा था वो साढ़े सत्रह प्रतिशत का लग रहा था और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए कि एक निश्चित धनराशि, कोई निश्चित धनराशि है, कोई राशि है, वो साधारण ब्याज पर दो वर्षों में कितनी हो जाती है साथियों, आठ हज़ार छः सौ चालीस हो जाती है और तीन वर्षों में कितनी हो जाती है, देखिए दो वर्षों में तो साथियों इतनी हो जाती है और तीन वर्षों में नौ हज़ार सात सौ बीस हो जाती है। धनराशि में धनराशि और वार्षिक ब्याज दर कितनी होगी, यानी कि आपसे धनराशि भी पूछी जा रही है, पूछा जा रहा है कि मूलधन कितना होगा और पूछी जा रही है साथियों आर, यानी कि पूछा जा रहा है कि दर कितना होगा। तो ये दो चीजें आपको यहाँ पर बताना है। कौन कौन सी, एक तो धनराशि की अगर बात करें, धनराशि मैं आपको बता दूंगा कैलकुलेट करके, एक सेकंड, तो मैं आपको धनराशि बता दूंगा साथियों और मैं आपको दर बता दूंगा। चलिए यहाँ पर दर हो गई और धनराशि हो गई। अब यहाँ पर बहुत ध्यान से साथियों देखिएगा, देखिए यहाँ पर कहा गया है कि एक निश्चित धनराशि साधारण ब्याज पर दो वर्षों में छियासी सौ चालीस हो जाती है और तीन वर्षों में कितनी हो जाती है, सत्तानवे सौ बीस हो जाती है। तो मैं कह सकता हूं साथियों एक वर्ष का साधारण ब्याज कितना निकलेगा, इन दोनों को अगर साथियों माइनस कराओगे तो मैं कह सकता हूं जीरो में से जीरो जाएगा, जीरो बचेगा। और अगर बात करें साथियों ये बारह में से चार जाएगा, कितना बचेगा, आठ बचेगा और यहाँ पर साथियों ज़ीरो आ जाएगा और यहाँ पर दस आ जाएगा। यानी कि कह सकते हैं कि एक वर्ष का जो साधारण ब्याज प्राप्त होता है वो एक हज़ार अस्सी प्राप्त होता है, ठीक है। अब यहाँ पर साथियों देखिए दो वर्ष का साधारण ब्याज है, दो वर्ष का साधारण ब्याज है तो इसकी जरा दो से गुणा कराओ। मैं ये देखना चाहता हूं कि दो वर्ष का साधारण ब्याज है कितना आखिर। तो दो वर्ष की अगर इससे गुणा करा लेंगे तो ये साथियों 2160 हो जाएगा। तो मैं कह सकता हूं इसमें दो वर्ष का साधारण ब्याज भी ऐड है, मतलब ये जो संख्या है ना इसमें मूलधन तो है, है इसमें दो वर्ष का साधारण ब्याज भी ऐड है क्योंकि लिखा हुआ है, और दो वर्ष का साधारण ब्याज हमने निकाल लिया है। तो हम जब इसमें से दो वर्ष का साधारण ब्याज घटा देंगे तो ये मूलधन ही तो निकल आएगी, यानी कि पहले प्रश्न का हमें जवाब मिल जाएगा। तो छियासी सौ चालीस में से छियासी सौ चालीस में से साथियों इक्कीस सौ साठ घटाएंगे जो कि दो वर्ष का साधारण ब्याज है, तो हमें कितना मिल जाएगा, हमें <clears throat> हमें यहाँ पर मिल जाएगा साथियों कितना, हमें यहाँ पर मिल जाएगी धनराशि मिल जाएगी कुल मिला के। तो चौंसठ सौ अस्सी रुपये कहाँ पर लिखा हुआ है, चौंसठ सौ अस्सी रुपये, एक तो चौंसठ सौ अस्सी रुपये ये लिखा हुआ है, एक साथियों ये लिखा हुआ है। या तो option number A right answer होगा या आपका डी राइट आंसर होगा। लेकिन अब हम साथियों निकाल लेते हैं क्या, अब हम साथियों एक बार दर भी निकाल लेते हैं। चौंसठ सौ अस्सी रुपये आपका मूलधन हो गया। अच्छा, दर निकालने की अगर बात करते हैं तो दर बराबर क्या होता है, दर बराबर होता है एस आई इंटू हंड्रेड बटे पी इंटू टी, ठीक है। इसमें हम बैठा देते हैं। अब अगर साधारण ब्याज की यहाँ पर अगर बात करते हैं तो एक वर्ष का साथियों साधारण ब्याज कितना निकला था, या दो वर्ष का ही लिख लेते हैं, 2160 निकला था, 2160 हो गया गुणा सौ हो गया, और मूलधन कितना है चौंसठ सौ अस्सी है, ठीक है, चौंसठ सौ अस्सी हो गया, और कितने समय के लिए, दो समय के लिए, दो, दो वर्ष के लिए। अब इसको अगर कट करने पर आए साथियों तो ये कैसे कट होगा यहाँ पर मैं आपको बतला देता हूँ। देखिए इस जीरो से आपका ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, दो एकम दो हो जाएगा, और इसको अगर कट करेंगे दो एकम दो जीरो दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, ठीक है, इतना कट हो गया। अब अगर बात करें इसको यहाँ पर लिख लीजिए एक सौ आठ डबल जीरो और यहाँ पर कितना आ जाएगा छः चार आठ आ जाएगा। इतना अब साथियों बचा है कुल मिला के और कुछ नहीं है। चलिए दो ही से कट कर लेते हैं, दो तीन छः, दो दूना चार, दो चौक आठ हो जाएगा, दो पंजे दस, चार आ जाएगा, डबल जीरो आ जाएगा। फिर से दो से कट करें, दो एकम दो, दो छंग बारह, दो दूना चार हो जाएगा। यहाँ पर साथियों आपका दो दूना चार, दो सत्ते चौदह, ये आ जाएगा। दो से कट करेंगे, दो अट्ठे सोलह, दो एकम दो आ जाएगा। इसको कट करेंगे साथियों, दो एकम दो, दो तीन छः आपका आ जाएगा, दो पंजे दस, तेरह सौ पचास आ जाएगा। तीन से अगर कट करें ना तो तीन, तीन चौक बारह आ जाएगा, तीन पंजे पंद्रह आ जाएगा। अगर इसको कट करेंगे तीन एकम तीन, सॉरी तीन दूना छः आ जाएगा और यहाँ पर दो चला जाएगा, तीन सत्ते आपका इक्कीस आ जाएगा, ठीक है। अब नौ पंजे की अगर बात करें, नौ पंजे आपका पैंतालीस हो जाएगा, नौ कम नौ, नौ दो अठारह, नौ तीन सत्ताईस हो जाएगा। तो कुल मिला के पचास बटे तीन आपको यहाँ पर मिल रहा है। तो आर कितनी निकल रही है साथियों आपकी, पचास बटे पचास बटे तीन निकल रही है। तो इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो साथियों तीन आ जाएगा, तीन एकम तीन हो जाएगा, कितना बचेगा, दो बचेगा, बीस हो जाएगा, तीन छंग अट्ठारह हो जाएगा, कितना बचेगा, दो बचेगा। तो आर भी साथियों निकल गई। आर कितनी आती है साथियों, सोलह सही दो बटे तीन आती है। तो सोलह सही दो बटे तीन कहाँ पर लिखी हुई है, ऑप्शन नंबर डी में लिखी हुई, तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और मूलधन तो हमने पहले ही निकाल लिया था, तो जिनका भी आंसर यहाँ पर डी है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या होगा। देखिए ए और बी की आयु का आय का अनुपात कितना है, उनकी आय अगर ए की आय साथियों चार है तो बी की आय कितनी है, पांच है, ऐसा कह रहे हैं। और उनके व्यय का अनुपात कितना है, दो अनुपात तीन है, मतलब अगर कमाते चार हैं तो खर्च दो करते हैं, कमाते पांच है तो खर्च तीन करते हैं। यदि ए और बी क्रमशः बहत्तर सौ रुपये और छह हजार रुपये की बचत करते हैं, यानी कि इतने इतने रुपए बचाते भी हैं, तो एक ही आय आपसे पूछा जा रहा है, यानी कि फोर एक्स का मान एक तरीके से पूछा जा रहा है। देखिए ए और बी की आय का अनुपात कितना दे रखा है, चार अनुपात पाँच दे रखा है। मान लेते हैं ए की आय साथियों चार एक्स हो जाएगी और बी की आय कितनी हो जाएगी, पाँच एक्स हो जाएगी। उसमें यह भी दिया है साथियों कि ए जो बचत करता है वो बहत्तर सौ रुपए की बचत करता है, ठीक है, बहत्तर सौ रुपए की बचत करता है। अब इंसान मान लीजिए साथियों, अब उसकी आय कितनी है, उसकी आय साथियों फोर एक्स है। अब इस फोर एक्स में से साथियों अगर वो कितना बचाएगा, बहत्तर सौ रुपए बचाएगा, तो आगे क्या आएगा साथियों, आगे क्या आएगा, बहत्तर सौ मैं यहां पर लिख देता हूं। अब एक व्यक्ति अपनी आय में से साथियों अपना क्या निकालेगा, अपनी बचत अगर वो निकालता है तो उसके सामने क्या आएगा, उसके सामने एक तरीके से व्यय आएगा, यानी कि उसने कितना खर्चा किया। आपकी आय मान लीजिए साथियों दस है, आपने उसमें से दो रुपए बचत किए तो ये क्या निकलेगा, ये साथियों खर्च ही तो निकलेगा, यानी कि आठ रुपए आपने खर्च कर लिए। अब उसी प्रकार अगर बात करते हैं, देखिए और यहाँ पर जो व्यय है ना, व्यय का भी अनुपात दे रखा है। व्यय का अनुपात कितना है कि ए का दो है और बी का कितना तीन है। तो यहाँ पर फिर से मैं लिख लेता हूँ, मान लीजिए इसकी ए की आय में से साथियों उसकी बचत को जब माइनस करते हैं तो कितना आता है साथियों, उसका व्यय का अनुपात आ जाता है जो कि दो है, ठीक है। अब उसी प्रकार अगर बात करें साथियों बी की, बी की आय कितनी है, पाँच एक्स है, इसमें से ये बचत कितनी करता है, छः हज़ार रुपये की बचत करता है, तो साथियों इसका भी अनुपात आ जाएगा व्यय का, तो तीन है। तो ये अब इसको साथियों आपको सॉल्व करना है बस, और कुछ नहीं आपको करना है। चार तीन आपका साथियों बारह एक्स हो जाएगा, बारह एक्स हो गया, बहत्तर की तीन से साथियों कराओगे दो सौ सोलह आ जाएगा, दो सौ सोलह डबल जीरो लग जाएगा, बराबर पाँच दूना दस एक्स आ जाएगा और छः दूना साथियों बारह आ जाएगा यहाँ पर। चलिए।
तो ये आपका बारह हज़ार हो गया। अब देखिए यहाँ पर बारह एक्स है और ये दस एक्स है, उधर है बराबर के इधर आएगा माइनस का हो जाएगा तो दो एक्स बचेगा। अब दो एक्स बराबर साथियों कितना हो जाएगा, दो एक्स बराबर आपका दो सौ सोलह में से, अब अगर मैं यहाँ पर लिखूं तो दो सौ सोलह डबल जीरो में से कितना घट जाएगा साथियों, बारह हज़ार घट जाएगा, ठीक है ना। तो 216 में से ज़रा 120 साथियों घटा लो, 216 में से 120 घटाओगे क्या बचेगा, 6 और यहाँ पर साथियों 9 बचेगा, छियानवे बचेगा कुल मिला के, ठीक है, यानी कि छियानवे सौ बचेगा। तो ए, अब आप साथियों यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि टू एक्स बराबर कितना है, टू एक्स बराबर छियानवे सौ है, तो एक्स बराबर कितना होगा, दो, दो की भाग कर दो, पता चल जाएगा, दो चौक आठ हो जाएगा, दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, यानी कि अड़तालीस सौ हो जाएगा, यानी कि एक्स का मान साथियों कितना आ गया साथियों, अड़तालीस सौ आ गया। अब देखिए अब ए की आय कितनी थी साथियों, चार एक्स थी, ठीक है ना, तो x बराबर अड़तालीस सौ है तो चार एक्स की वैल्यू क्या होगी साथियों, अड़तालीस सौ की चार से गुणा करा लो, चार अट्ठे बत्तीस, दो जीरो लगा दो, चार अट्ठे बत्तीस हो जाएगा, चार चौक सोलह और तीन साथियों उन्नीस हो जाएगा, तो उन्नीस हज़ार दो सौ साथियों ये ए की आय निकल आएगी। बी की भी आय निकाल लेंगे, एक्स की वैल्यू अड़तालीस सौ है और बी है, बी की आय कितनी है, पाँच एक्स है, तो पाँच की गुणा अड़तालीस सौ से करा लो, बी की आय निकल जाएगी। तो इस टाइप से साथियों आपको समझना है। चलिए, सीमा आयु में रीमा से आठ वर्ष छोटी है साथियों, क्या लिखा है बहुत ध्यान से देखना और बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये आपके एग्जाम में आएगा कि सीमा रीमा से आठ वर्ष यानी कि कुल मिला के साथियों दो लड़कियां हैं, एक है सीमा, क्या एक है सीमा साथियों और एक कौन है, एक है रीमा। चलिए सीमा और रीमा दो लड़कियां हैं, रीमा यानी कि सीमा जो है वो रीमा से आठ वर्ष छोटी है, ठीक है। तो अगर साथियों हम मान लेते हैं रीमा की रीमा की उम्र कितनी, रीमा की उम्र अगर x है तो सीमा की उम्र कितनी हो जाएगी साथियों, x minus x minus आठ हो जाएगी, क्योंकि साफ साफ कहा गया है कि सीमा जो है ना, सीमा ये आठ वर्ष छोटी है, तो जब इसमें से इसकी आयु में से आठ को माइनस करेंगे तभी तो आएगी। तो कुल मिला के अब आपको सीमा की भी आयु पता चल गई, रीमा की भी आयु पता चल गई। उसके बाद कहा गया है कि अगर चार वर्ष पहले, चार वर्ष पहले कहेगा तो इसमें से चार माइनस करेंगे, इसमें से भी चार माइनस करेंगे। चार वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात कितना था, एक अनुपात दो था। तो हम लिख लेते हैं साथियों यहाँ पर देखिए x minus आठ, ये तो आपका हो जाएगा वर्तमान आयु, चार वर्ष पहले की बात की है तो चार माइनस कर देंगे, इसमें से भी साथियों चार माइनस कर देंगे, ठीक है। और इन चार वर्ष पहले की अगर बात करें उनका अनुपात कितना था, एक अनुपात दो था, यानी कि अगर सीमा एक साल की थी तो रीमा दो साल की थी। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब देखिए साथियों यहाँ पर, अब साथियों यहाँ पर अगर बात करते हैं ये आठ भी माइनस का है और चार भी माइनस का है तो आठ और चार जुड़ जाएगा, कितना हो जाएगा साथियों, बारह हो जाएगा, लेकिन माइनस ही आएगा। उसके बाद x minus चार है तो x minus चार ही हो जाएगा, एक बटे दो है एक बटे दो हो जाएगा। अब इसको कैलकुलेट करा लीजिए, दो की x से गुणा होगी साथियों तो दो एक्स हो जाएगा, बारह दूना चौबीस हो जाएगा। अगर बात करें एक्स आ जाएगा, माइनस कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए दो एक्स लिखा हुआ है, ये उधर वाला एक्स इधर आएगा तो टू एक्स माइनस एक्स हो जाएगा, यानी कि एक्स ही बचेगा सिर्फ। और जब साथियों यहाँ पर एक्स बचेगा तो उसके बाद क्या हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पर चौबीस हो जाएगा और माइनस का चार हो जाएगा। तो कुल मिला के एक्स बराबर जो आपके सामने आएगा वो कितना आएगा साथियों, वो बीस आएगा, यानी कि एक्स बराबर बीस अब आपको मान मालूम पड़ गया। अब यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, दो अब से छह वर्ष बाद सीमा की आयु क्या होगी। देखिए सीमा की उम्र वर्तमान समय की पहले निकालिए तो x minus आठ और x की वैल्यू है बीस, यानी कि बीस माइनस आठ कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। तो बारह तो अभी वर्तमान समय की आयु है, छह वर्ष बाद की उम्र पूछ रहा है ना, तो छह वर्ष इसमें जोड़ दीजिए, कितना आ जाएगा साथियों, अट्ठारह आ जाएगा। तो आपका आंसर किस ऑप्शन के साथ जाएगा, अट्ठारह के साथ ही जाएगा। अगर आपसे ये पूछता रीमा की वर्तमान आयु कितनी है तो बीस है, छह वर्ष बाद की पूछता तो छब्बीस वर्ष आप बता देते। तो कुल मिला के जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, देखिए और बताइए सही जवाब क्या है। चलिए तो छः प्लस तीन लिखा हुआ है, छः प्लस तीन ऑफ सात, यहाँ पर साथियों सात माइनस पाँच है, ब्रैकेट बंद है, भाग लिखा हुआ दो ऑफ ग्यारह लिखा है, इसका मान आपसे पूछा जा रहा है। देखिए छः प्लस तीन लिखा है तो छः प्लस तीन आ जाएगा और ऑफ का मतलब साथियों गुणा होता है तो सात माइनस पाँच आ जाएगा। अब यहाँ पर इसको सबसे पहले आपको सॉल्व करना है और भाग हो तब भी नहीं, सबसे पहले इसको साथियों सॉल्व करना है। उसके बाद ब्रैकेट बंद हो जाएगा, ब्रैकेट बंद हो गया, भाग का निशान आ गया साथियों, बिल्कुल भाग का निशान आ गया। और यहाँ पर अगर बात करें दो गुणा ग्यारह है ना, तो कितना आ जाएगा, बाईस आ जाएगा, ठीक है। अब छः प्लस यहाँ पर साथियों तीन सत्ते इक्कीस हो जाएगा और माइनस यहाँ पर पाँच हो जाएगा, तो इक्कीस छः कितना हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। और सत्ताईस में से साथियों पाँच जाएगा तो कितना बचेगा, बाईस बचेगा। अब बाईस भाग बाईस है तो जब बाईस की भाग करोगे साथियों बाईस से तो कितना बचेगा, एकम एक एकम एक, तो एक आपका साथियों बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या होगा। देखिए अच्छा क्वेश्चन है, शानदार क्वेश्चन यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर है। अगर बात करें कि सोनी और गीता एक साथ मिलकर किसी काम को आठ घंटे में करती हैं, तो सोनी मान लीजिए एस हो गई और गीता क्या हो गई, गीता जी हो गई। तो सोनी और गीता मिलकर किसी काम को आठ दिन में करती हैं और सोनी अकेले क्या, सोनी अकेले साथियों उस काम को बारह दिन में, बारह घंटे में करती है। गीता अकेले अगर उस कार्य को करे, गीता अकेले अगर उस कार्य को करे तो कितने घंटे में समाप्त करेगी, आपसे पूछा जा रहा है। तो साथियों उसके बाद सेकंड स्टेप आपको करना होता है, यहाँ पर एक ऐसा नंबर लेना होता है जो कि आठ के पहाड़े में भी आए और बारह के पहाड़े में भी आए, और कितनी बार में आएगा, आठ तिया चौबीस तो तीन यहाँ लिख लोगे, बारह दूना चौबीस तो यहाँ लिख लोगे।
तो अब आपको कुल मिला के ये पता चल गया कि एस और जी एक घंटे में कितना काम करते हैं, एक घंटे में तीन काम करते हैं। आपको ये पता चल गया कि एस एक घंटे में कितना काम करता है साथियों, दो काम करता है। तो मैं कह सकता हूं साथियों, देखिए एस अगर एक घंटे में, यहां पर मैंने आपको बताया कि दो काम करता है, तो जाहिर सी बात है जी एक घंटे में एक काम करेगा, क्योंकि ये जब दोनों मिलकर ही तो तीन काम कर रहे हैं ना, इसलिए। तो टोटल काम क्या है, टोटल काम साथियों 24 है, और जब टोटल काम 24 है और जी की अगर बात करिए एक घंटे में एक काम कर रहा है, तो ये 24 काम को कितने घंटे में निपटाएगा, 24 घंटे में निपटाएगा। तो आपसे यही पूछा गया था कि उस गीता अकेले उसका आपको कितने घंटे में करेगी, तो 24 घंटे में करेगी। तो 24 कहाँ पर लिखा हुआ है साथियों, ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है, तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। उसके बाद देखिए साथियों, ये साठवें नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है ना, ये साठवें नंबर का साथियों क्वेश्चन है। देखिए एक विलयन में एल्कोहल और जल का अनुपात कितना है, मगर जैसे कि कहा गया है कि एल्कोहल अगर चार एक्स है तो जल कितना है, जल ती-, जल तीन एक्स होगा। इस विलयन की 350 मिलीलीटर मात्रा में, मतलब इस पूरे की मात्रा कितनी है, एक मान लेते हैं साथियों एक ड्रम है, इसमें 350 एम एल है, 350 एम एल है, इसमें पानी भी है, इसमें अल्कोहल भी है, और कहा गया है कि इस विलयन की 350 मिलीलीटर मात्रा में कितना और पानी मिलाने पर, कितना पानी मिलाने पर विलयन में अल्कोहल और जल का अनुपात पाँच अनुपात छः हो जाएगा। तो सबसे पहले साथियों ये निकाल लीजिए कि असल में एक्चुअल में ये जल कितना है और पानी कितने है। तो जब 350 साथियों इस पूरे में है तो मैं कह सकता हूं साथियों अल्कोहल का अनुपात 4 है, चार एक्स है और जल का अनुपात तीन एक्स है, तो इसकी मात्रा निकाल सकते हैं। देखिए कैसे निकालेंगे, अगर बात करें साथियों एल्कोहल की निकालना है ना, एल्कोहल की, तो एल्कोहल की कैसे निकालेंगे, ए, पूरी मात्रा कितनी है 350 है। एल्कोहल की निकालना है, एल्कोहल का अनुपात क्या है साथियों 4 है, नीचे क्या आ जाएगा इनका जोड़ आ जाएगा और इनका जोड़ 7 होता है, सात एकम सात, सात पंजे आपका 35 हो जाएगा, जीरो लग जाएगा, 20 चौक कितने हो जाएंगे साथियों 200 हो जाएंगे। तो 200 आपकी क्या निकल जाएगी साथियों, 200 आपकी एल्कोहल निकल जाएगी, ठीक है, 200 एल्कोहल निकल गई। तो अब जाहिर सी बात है साथियों 150 क्या निकल जाएगी, 150 आपकी किसकी मात्रा निकल जाएगी, जल की मात्रा निकल जाएगी। चलिए ठीक है, अब देखिए यहां पर अगर बात करें अब ये किस टाइप से होगा, देखिए भाई इस विलयन की 350 मिलीलीटर मात्रा में कितना पानी और मिला दिया जाए, 200 तो एल्कोहल है, ठीक है, 200 एल्कोहल है, जल कितना है, जल 150 है, और कह रहे हैं कि जल में कितनी मात्रा और मिला दे, तो मैं कहूंगा एक मात्रा और मिला दो, ताकि मिलाने पर इसका विलयन का यानी कि एल्कोहल और जल का अनुपात जो है वो कितना हो जाए, वो पाँच अनुपात छः हो जाए, यानी कि एल्कोहल जो है वो 5 हो जाए और जल जो है वो 6 हो जाए, जब एक्स में एक्स मिला देते हैं साथियों जल में एक्स की मात्रा। तो कुल मिला के इसको कैलकुलेट कर लीजिए और एक्स का मान निकाल लीजिए, छः दूना आपका 12 हो जाए यानी कि 1200 हो जाएगा, बराबर अगर बात करें यानी कि प्लस अगर बात करें, ठीक है, प्लस ही आएगा।
अब उसके बाद अगर बात करें 150 की साथियों पाँच से पहले गुणा होगी तो कितना आ जाएगा, यहाँ पर बराबर आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर कोई 200 के बगल में कोई नंबर लिखा नहीं है तो प्लस माइनस आएगा नहीं। कुल मिला के 1200 बराबर साथियों पंद्रह पंजे पचहत्तर होता है तो यहाँ पर पचहत्तर सात सौ पचास आ जाएगा, प्लस आपका साथियों पाँच एक्स यहाँ पर आ जाएगा। अब अगर बात करते हैं साथियों 1200 में से ये 750 माइनस करेंगे, इधर का आएगा तो जीरो हो जाएगा और 10 में से 5 जाएगा साथियों तो 5 बचेगा और यहाँ पर 400, यानी कि 450 बराबर जो आएगा वो पाँच एक्स की वैल्यू आएगी। तो एक एक्स की वैल्यू साथियों कितनी आएगी, 90 आएगी, ठीक है ना, 90 आएगी। तो मैं कह सकता हूं साथियों कि अगर इतने एम एल विलयन में अगर पानी की मात्रा 90 मिलाई जाती है तो एल्कोहल और जल का अनुपात कितना हो जाता है, पाँच अनुपात छः होता है। तो आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी यानी कि 90 के साथ जाएगा। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। तो ये साथियों लगभग लगभग 60 क्वेश्चंस आपने यहाँ पर देखे। सबसे पहले 20 क्वेश्चन सामान्य हिंदी के, 20 क्वेश्चन सामान्य ज्ञान के, उसके बाद 10 क्वेश्चन आपने Reasoning के देखे और 10 क्वेश्चन साथियों आपने मैथ के देखे, ठीक है ना। तो ये क्लास आपको साथियों कैसी लगी एक बार कमेंट सेक्शन में आप लोग अवश्य बताइएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा। उसके अलावा अगर बात करें साथियों इस वीडियो को आप लोग एक बार शेयर भी जरूर कर दीजिएगा।